अश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल UK वीडियो वर्ज में आज की वीडियो का टॉपिक है भट उपनाम का उत्राखन में इतिहास तो आईए शुरू करते हैं आज का हमारा ये वेडियो भट उपनाम के लोग उत्राखन के पर्वतिय और दुर्गम इलाकों के निवासी है परन्तु आज कालांतर में मैदानी और शहरी राज्यों में ये पैल चुकी उत्राखन के प्राचीन इतिहास के साथ साथ इस उपनाम के लोगों का भी बहुत प्राचीन इतिहास रहा है ये पहाडों में कब से और कहां से विस्थापित होकर आए इस विशेपर विद्वानों में अलग-अलग मत है उत्राखन के समीपुर्थी नेपाल तक इनका विस्तार है प्राचीन काल में जमीन से जुड़े होना और पशुपालन का व्यवसाय इनके जीवन का मोख्याधा था ये लोग प्राचीन काल से ही अपने कुल के देवी देवताओं के उपासक रहे हैं और धर्ण कर्म में अटूट श्रद्धा रगते हैं धर्ण और शास्त्रों के विद्वान और ग्याता रहे हैं इस उपनाम के लोग अपने पहाडी त्योहारों और सांस्कृतिक पुत्सवों को बड़ी धुमधाम से मनाते थे और किसी भी सांस्कृत पुत्सव में अपने मूल स्थान पर जरूर जाते थे इतिहास ने जब भी मौका मिला इन्होंने अपनी विद्वता का परिचे हमेशा दिया थे बुगलो और विदेशी आक्रमन कारियों से लोहा लेने में भी इन्होंने अपनी वीर्टा का परिचे दिया था और तक कालीन पहारी राजाओं के साथ इनके प्रगार संबन ये राजिकिय कारियों में राजाओं की मदद किया करते थे और कई बार राजदर्भार में सम्मानिक किये जाते इस उपनाम के लोग प्राचीन काल से ही मिलन्सार प्रवेटी के रहे हैं लेकिन इनकी विदवता और वीर्टा के आगे दुश्मन भी घुटने देग देते थे आधुनिक समय में इस समाज के लोग विबिन विबिन प्रकार के कारे कर रहे हैं और प्रतिस्टिक पदों पर रहकर अपने कुल का गौरव गड़ा रहे हैं। पुराने समय में समुदाय के लोग इस्थाना अनुसार, कुमावनी, गड़वाली और अन्य पहाडी भाशाएं या बोलियां बोलते थे। आपको ये जानकारी कैसी लगी, कमेंट शेक्शन में हमें जरूर बताईएगा और आगे की जानकारी के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।